नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
राहुल गांधी ने रविवार को तेलंगाना चुनावी रैली के दौरान कहा कि बीजेपी ने मुझ पर 24 केस लगाए हैं, वो मेरी छाती पर मेडल है। पीएम मोदी ने देश में हिंसा और नफरत फैला रखी है। नफरत से देश कमजोर होता है। हमें नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। 26 नवंबर को राहुल ने तेलंगाना में तीन रैलियां की। कामारेड्डी में रैली के दौरान उन्होंने कहा, क्या केसीआर पर केस लगाए गए हैं? नहीं, क्योंकि मोदी केसीआर एक ही हैं। मोदी के हाथ में रिमोट कंट्रोल है, जिसमें एक बटन ईडी वाला है और एक बटन सीबीआई वाला। मोदी रिमोट का बटन दबाते भी नहीं हैं, वो सिर्फ रिमोट कंट्रोल दिखाते हैं और उसे देखते ही केसीआर बैठ जाते हैं। अब हम इन्हें हराने जा रहे हैं, पहले तेलंगाना में और फिर दिल्ली में। राहुल बोले, तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर ने कंप्यूटराइजेशन की बात की और धरनी पोर्टल बनाया, फिर लाखों किसानों से जमीन छीनकर अपने उद्योगपति दोस्तों को सौंप दी। तेलंगाना में अमित शाह ने कहा था कि वे ओबीसी मुख्यमंत्री बनाएंगे। अरे पहले आप दो प्रतिशत वोट तो लाइए, फिर मुख्यमंत्री की बात कीजिएगा। कामारेड्डी से पहले राहुल गांधी ने तेलंगाना के संगारेड्डी में जनसभा की। इस दौरान उन्होंने कहा कि देश में पीएम मोदी ने हिंसा और नफरत फैला रखी है। नफरत से देश कमजोर होता है, इसलिए कांग्रेस पार्टी ने नारा दिया है, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। हमें पहले तेलंगाना और फिर दिल्ली में मोहब्बत की दुकान खोलनी है, क्योंकि ये भाईचारे और मोहब्बत का देश है। मोदी सरकार ने मेरा घर छीन लिया, मेरी लोकसभा की सदस्यता रद्द कर दी। मैंने उनसे कहा, मेरा घर ले जाओ, मुझे नहीं चाहिए। मेरा घर हिंदुस्तान के करोड़ों गरीबों के दिल में है। तेलंगाना में बीजेपी के नेता छाती फुलाकर घूमते थे, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने उनकी हवा निकाल दी। जैसे किसी कार के चारों टायर पंचर हो जाते हैं, वैसा हाल हमने बीजेपी का कर दिया है। अब बीजेपी, बीआरएस और एआईएमआईएम तीनों मिल चुके हैं।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।